हर्याना विधान सबाचुनाव को लेकार हल्चल तेज धर्मेंद्र प्रधान से मिलने पहुचे CM नाज सिंग सैनी, CM नायब सिंग सैनी धर्मेंद्र प्रधान के आवास पर उन से मिलने पहुचे आज दिल्ली में होनी है बिजेपी की कौर ग्रूप के बैठक बड़ी खबर आपको बता रहे हैं धर्मेंद्र प्रधान से मिलने पहुचे CM नाज सिंग सैनी हर्याना विधान सबाचुनाव को लेकार हल्चल तेज भूते नजर आ रही है धर्मेंद्र प्रधान से मिलने पहुचे CM नाज सिंग सैनी CM नाज सिंग सैनी धर्मेंद्र प्रधान के आवास पर उन से मिलने पहुचे और आज दिल्ली में होनी है बिजेपी की कौर ग्रूप के बैठक बतादे कि हरियाना विधान सभाचुनाओं को लेकर हलचल तेज होते नज़र आ रही हैं सभी पार्टिया आक्षन बोर्ड पर नज़र आ रही है वहाई धर्मेंद्र प्रधान से मिलने पहुँचे हरियाना के मुख्यमंत्री नाप सिंग सैनी वहाई धर्मेंद्र प्रधान से मिलने पहुँचे क्या कुछ ज़ादा जानकारी खास्ता पर बात करें भारते जिन्ता पार्टी की तो आज भारते जिन्ता पार्टी की एक बड़ी बैठक होने वाली है जेपी नडडा के आवाज पर उससे पहले ही हरियाना चुनाफ प्रभारी धर्मिंदर प्रधान के आवाज पर हरियाना की सीम नाइप सिंग सैनी पहुच चुके है और वहाँ पर जो है जो कैंडिडेट्स की सूची है वो उसका जायजा लिया जाएगा उसके बाद तकरीबन दस वजे जेपी नडडा जो की बीजेपी की राष्ट्रक्ष है उनकी आवाज पर अंतिम मोहर जो है वो लगेगी सुची पर उसके बाद कैंडिडेट्स कितने को टिकट मिली है वो उसके नाम जो है फाइनल किये जाएंगे और मीडिया में सायमने आएंगे और बता दें आपको नबे विजान सवा सीटों पर जो चुनाव होने इस पर भारते जंदा पार्टी ने पूरी तरह से अपनी कमर कसली है और लगातार जमीनी इस तरह पर भारते जंदा पार्टी चुनावी रहलिया कर रही है इसी के मते नजर आज की बड़ी बैठक है काफी एहम होने वाली है क्योंकि आज सभी उम्मीदवारों के नाम सामने आ सकते हैं किसको टिकट मिला किसको नहीं ये सामने आ सकता है और हर्याना में जो चुनावी राजनीती का महौल है उसके उपर ये काफी बड़ी बैठक जो है वो एहम हो सकती है विशाल सिंग अगर बात की जाए आज दिली में कौर ग्रूप के बैठक होनी है भरते जंता पार्टी के उससे पहले हर्याना के मुख्यमंत्री नाइप सिंग सैनी का धर्मेंदर प्रधान से मिलना कितना एहम जी सोनिया जैसा कि हमने बताया कि मीटिंग काफी एहम होने वाली है क्योंकि अभी वो धर्मेंदर प्रधान से मिले है हर्याने के सीम नाइप सिंग सैनी और इसके ठीक बाद वो जेपी नडड़ा के आवास पर पॉसिंग है जहां पर ग्रह मंत्री अमिटिशा भी मीटिंग में हिस्सा ले सकते हैं तो प्रधाप में काफी एहम हो जाती है मीट बैठक क्योंकि चुनावों में जो है उमीदवारों के नाम वो सामने आने वाले हैं नब्बे सीटों पर चुनाव लड़ने वाली की तियारी बास्पा की पूरी हो चुकी है पक्षमी में बात करें तो कॉंगरेस पार्टी भी पूरी जोर तरिके से अपना रख रही है सब वुईदवारों के नाम वो भी जाहिर करने वाली है और इसी के चलते आज की मीटिंग काफी एहम रहने वाली है